Ahemdabad में साबरमती नदी के किनारे इन दिनों रंग बिरंगी पतंगे लहराती हुई देखी जा सकती हैं। यहाँ स्थानीय और देसी विदेशी पतंगबाजों की आकाश में लहराती हुई विभिन्न रंगों और आकारों की पतंगें देखने के लिए अच्छी खासी भीड़ भी जुट रही है। तीन दिनों तक चलने वाले इस पतंग उत्सव का उद्घाटन गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद पतंग उड़ाकर किया। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि ऐसे आयोजनों से लोगों में एकजुटता की भावना आती है। बड़ी पतंगों को उड़ाना आसान काम नहीं है। इन्हें उड़ाने के लिए कई बार प्रयास करना पड़ता है, लेकिन पतंग उड़ाने में महारत हासिल लोगों ने पतंगबाजी में अपने हुनर से भिन्न भिन्न आकार की पतंगों को उड़ाकर लोगों का दिल जीत लिया।
गुजरात में खास करके फेस्टिवल हमेशा अच्छा होता है। इस बार बहुत सारे नए नए चीजें हमें देखने को मिला है और हम चाहते हैं ऐसे ही चलता रहे।
गुजरात सरकार द्वारा मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव का ये छब्बीसवां वार्षिक आयोजन है। ये उत्सव गुजरात के कई हिस्सों में भी पूरे उत्साह के साथ मनाया जाता है। इस वर्ष भारत सहित मलेशिया, रूस और फ्रांस के पतंगबाज राजकोट, भरूच, बड़ौदा और अहमदाबाद में अपनी पतंगबाजी के हुनर का प्रदर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं। दूरदर्शन समाचार, अहमदाबाद।